हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों सभी का मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे सब्जेक्ट English की ऐसे first paper practice paper two की Worksheet. तो बच्चों, क्लास फिफ्थ की हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है choose the correct answer in the MCQs। बच्चों, यहाँ आपको एमसीक्यूज़ दिए गए हैं, आपको अपना जो करेक्ट आंसर है वो यहाँ से चूज़ करके और यहाँ पे बताना है। फर्स्ट है my mother gave me dash egg in the breakfast. तो बच्चों देखिए, यहाँ पे एग दिया गया है। एग हमारा क्या है बच्चों? ए ई आई ओ यू। बच्चों, ये हमारे वॉवल्स होते हैं, ठीक है। इन वॉवल्स के साथ हमेशा किसका यूज़ होता है? एन का यूज़ होता है। तो यहाँ एग ई है, ई हमारा वॉवल है, तो इसके साथ क्या आएगा? एन। तो my mother gave me an egg in the breakfast. Okay, next है choose the noun from the sentence given below. The girl is walking very fast. बच्चों, अब आपको नाउन बताना है कि इस सेंटेंस में नाउन कौन सा वर्ड है। The girl is walking very fast, लड़की बहुत तेज़ से चल रही है। तो देखिए बच्चों, नाउन क्या होता है? Noun is a name of person, place, animal और थिंग। तो बच्चों यहाँ पे गर्ल, गर्ल हमारी क्या है? नाउन है, एक लड़की। नेक्स्ट है बच्चों, ताजमहल इज़ इन आगरा। तो बच्चों देखिए, किसी भी, अ, होली रिवर या किसी भी पर्टिकुलर प्लेस, इनके बारे में अगर हम बात करते हैं तो उनके साथ हमेशा क्या आता है? दा आता है। तो यहाँ पे आएगा the Taj Mahal is in Agra. Taj Mahal कहाँ है? आगरा में। दिल्ली इज़ अ, बच्चों दिल्ली कौन सा नाउन है हमारा? कॉमन नाउन, कलेक्टिव नाउन या प्रॉपर नाउन? तो बच्चों दिल्ली हमारा प्रॉपर नाउन है, एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में हम बता रहे हैं, ठीक है। अ डैश ऑफ बनानास, बच्चों बनानास का क्या होगा? बंच, ग्रुप और हर्ड। तो बच्चों बहुत सारे बनाना के बंच होता है, ठीक है, तो बंच ऑफ बनानास। नेक्स्ट है स्टेट ट्रू और false. Sachin Tendulkar is a common noun. तो बच्चों सचिन तेंदुलकर कॉमन नाउन है, तो बच्चों ये हमारा फॉल्स होगा। The shop is closed on Sunday, noun in this sentence are shop and Sunday. तो बच्चों देखिए, जो शॉप है, जो दुकान है, वो संडे को बंद रहती है। तो इस सेंटेंस में संडे और शॉप हमारा क्या है? नाउन है। तो ये क्या सही है या गलत है? तो बच्चों this is the true statement. Okay, नेक्स्ट है we can see the abstract nouns. बच्चों एब्स्ट्रैक्ट नाउन को क्या हम देख सकते हैं? तो बच्चों ये फॉल्स होगा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को हम देख नहीं सकते, we can only feel, like honesty, loyalty, okay, happiness. An is use before the word hut. तो बच्चों देखिए मैंने आपको बताया एन किसके साथ यूज़ होते हैं, वॉवल्स के साथ यूज़ होते हैं, हट के साथ एन यूज़ नहीं होगा, दिस इज़ फॉल्स। नेक्स्ट है she and it are pronouns. तो बच्चों शी और it pronounce है तो ये भी बिल्कुल ट्रू है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है बच्चों हमारा आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। अब बच्चों इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको करने हैं। Underline the noun in the given sentence. बच्चों अब नाउन आपको बताना है, noun name of person, place और थिंग। ठीक है, तो फर्स्ट है बच्चों Raman likes to play with animal. Raman को एनिमल्स के साथ खेलना पसंद है। तो बच्चों इस सेंटेंस में, अ, नाउन होंगे Raman, name of a person and animals. Okay, next है बच्चों write any two proper noun for the given common noun. बच्चों टू प्रॉपर नाउन लिखना है हमें किसी कॉमन नाउन। कॉमन नाउन है हमारी गर्ल, इसके बारे में दो प्रॉपर नाउन लिखने हैं, ममता एंड सीमा। ठीक है, गीता सीता भी आप यहाँ लिख सकते हैं। नेक्स्ट है बच्चों write any two abstract noun. तो बच्चों एब्स्ट्रैक्ट नाउन जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे हम ओनली फील कर सकते हैं, लव, एंगर, हैप्पीनेस। ओके, ये हमारे एब्स्ट्रैक्ट नाउन होंगे। Next question number 14, rewrite the sentence by correcting the underline mistake. Leena is a good girl, he respects everyone. तो बच्चों लीना हमारी एक लड़की है, ठीक है, Leena is a good girl, वो अच्छी लड़की है और वो सभी की रेस्पेक्ट करती है। ठीक है, तो लीना के लिए बच्चों ही यही आएगा, यहाँ पे शी आएगा। ओके, वो एक लड़की है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम Leena is a good girl, she respects everyone. Next है बच्चों write the suitable article for the following word. तो बच्चों आपको बताना है कि इनके साथ किसका यूज़ होगा, ए और एन। तो बच्चों अम्ब्रेला, अम्ब्रेला यू हमारा क्या है, वॉवल, तो वॉवल के साथ एन आएगा, एन अम्ब्रेला। टॉय ट्रेन, तो बच्चों टी हमारा क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो इसके साथ आएगा अ टॉय ट्रेन। नेक्स्ट है बच्चों picture based question, look at the picture carefully and fill in the blanks. तो बच्चों देखिए आप सभी को पता है ये किसका पिक्चर है, तो बच्चों this is a rainbow, it has seven colours. बच्चों इसमें सेवन कलर्स होते हैं। It is seen in the sky after rain. बच्चों जब बारिश हो जाती है उसके बाद ये हमें दिखाई देता है।
Any two colour that can be seen in the rainbow are, बच्चों रेनबो में सेवन कलर्स होते हैं, यहाँ पे आपको टू कलर्स बताने हैं, ब्लू, रेड। बच्चों इसमें ग्रीन, येलो, पर्पल, वॉयलेट ये सभी कलर होते हैं, ठीक है। तो आपको कोई भी टू कलर्स यहाँ पे लिखने हैं। इस तरह से बच्चों आप सभी को अपनी Worksheet को सॉल्व करना है। I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.